हाय गाइस, आपने अपने पेरेंट्स और ग्रैंड पेरेंट्स से ज़रूर सुना होगा कि पहले चीज़ें बहुत सस्ती हुआ करती थी और अब बहुत महँगी हो गई हैं। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा inflation के कारण होता है। आज हम इस वीडियो में यही जानेंगे कि what is inflation, इसके कॉजेज़ क्या हैं और ये काम कैसे करता है। So before starting this video please subscribe my channel and support me so that आगे मैं आपके लिए ऐसी वीडियो ला सकूँ। सो लेट्स स्टार्ट. जो बेसिक मीनिंग होता है inflation का वो होता है हमारा प्रोडक्ट के प्राइसेस का बढ़ना और करेंसी की परचेजिंग पावर का कम होना। फॉर एग्जाम्पल, पहले एक कॉपी दस रुपए की मिलती थी और आज वो बीस रुपए की मिल रही है। इट मीन्स पहले दस रुपए के पास इतनी पावर थी कि वो एक कॉपी को खरीद सके, बट अब उसके पास इतनी पावर नहीं है क्योंकि वो कॉपी अब बीस रुपए की हो चुकी है। अब आप सोच रहे होंगे कि inflation तो समझ आ गया कि प्रोडक्ट के प्राइसेस का बढ़ना और करेंसी की परचेजिंग पावर का कम होना, लेकिन इसके कारण क्या होते हैं? बेसिकली इसके तीन कॉज होते हैं। जो फर्स्ट कॉज होता है वो होता है हमारा डिमांड सप्लाई inflation. अब डिमांड सप्लाई inflation में होता क्या है, जब किसी प्रोडक्ट की डिमांड बहुत ज़्यादा होती है और सप्लाई कम होती है तो उस प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ जाता है, जिसकी वजह से inflation होती है। फॉर एग्जाम्पल, एक बुक को थाउजेंड लोग खरीदना चाहते हैं लेकिन केवल उसकी हंड्रेड कॉपीज ही अवेलेबल हैं, तो जो उसका सेलर है वो उसे अपने मनचाहे प्राइस पे बेचेगा और लोगों को खरीदना भी पड़ेगा, क्योंकि अगर लोग नहीं खरीदते तो कोई और इंसान खरीद लेगा, क्योंकि उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ जाता है। जो हमारा सेकंड कॉज है वो है हमारा cost push inflation. Cost push inflation में होता क्या है, जो प्रोडक्ट पहले सस्ता था आज वो महँगा बिक रहा है, क्योंकि रॉ मटेरियल महँगा हो चुका है, जो लेबर उसे मैन्युफैक्चर करती है उनकी सैलरी बढ़ चुकी है। फॉर एग्जांपल, एक बुक जो पहले हंड्रेड रुपीज़ की मैन्युफैक्चर हो रही थी आज वो टू हंड्रेड रुपीज़ की मैन्युफैक्चर होती है, क्योंकि उसका प्रिंटिंग का प्राइस बढ़ चुका है, पेजेस का प्राइस बढ़ चुका है और जो लेबर उनकी मैन्युफैक्चरिंग कर रही है उनकी सैलरी भी बढ़ चुकी है, जिसकी वजह से उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाता है और वो महँगी बिकती है और प्रोडक्ट प्राइस के बढ़ जाते हैं, इसकी वजह से inflation होता है। जो हमारा थर्ड कॉज है वो है हमारा मॉनेटरी inflation. मॉनेटरी inflation में होता क्या है, जब गवर्नमेंट एक लिमिट से ज़्यादा मनी प्रिंट कर देती है, जिसकी वजह से inflation होता है। फॉर एग्जांपल, जब गवर्नमेंट सेट लिमिट से ज़्यादा मनी प्रिंट कर देती है और वो मनी लोगों के सर्कुलेशन में आ जाता है तो लोगों के पास ज़्यादा मनी हो जाता है। जो प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल है उसके मैन्युफैक्चर फिर क्या सोचते हैं कि क्यों ना लोगों से ज़्यादा पैसा चार्ज किया जाए, क्योंकि लोगों के पास ज़्यादा पैसा है। अगर हम बुक का ही एग्जाम्पल ले लें, जो बुक 200 की बिक रही थी अब वो 400 की बिकेगी और लोग उसके लिए पे करेंगे, जिसकी वजह से प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ जाएगा और करेंसी की परचेजिंग पावर कम हो जाएगी, जिसकी वजह से inflation होगा। अब हम बात करेंगे inflation काम कैसे करता है। जैसा कि आप सबको पता है कि प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ता है टाइम टू टाइम और आगे भी बढ़ता रहेगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि महँगाई बढ़ रही है। अगर प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ रहा है तो लोगों की सैलरी भी बढ़ रही है, लोगों को अच्छी अच्छी जॉब्स भी मिल रही है। फॉर एग्जाम्पल, 20 से 30 साल पहले एक प्रोडक्ट का जो प्राइस था वो आज डबल हो चुका है, तो inflation उतना नहीं हुआ है।
inflation की एक बेसिक लिमिट होती है टू टू थ्री परसेंट। अगर एक कंट्री में टू टू थ्री परसेंट का inflation हो रहा है पर एनम, तो ये बैलेंस्ड inflation कहलाता है। It means it is normal. एक टर्म और होती है हाइपर inflation. हाइपर inflation एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है। हाइपर inflation में होता क्या है, जब किसी कंट्री में inflation 50% से ज़्यादा हो जाता है एक महीने के अंदर ही, तो उसे हाइपर inflation कहते हैं। हाइपर inflation जर्मनी में हुआ था 1923 में, जिसमें 24 घंटे के अंदर ही प्रोडक्ट का प्राइस बढ़ता जा रहा था। I hope आपको समझ आ गया होगा कि what is inflation, इसके कॉजेज क्या हैं और ये काम कैसे करता है। Thanks for watching my video. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो like, share and subscribe the video. Thank you.